हाई गाईज, आज के वीडियो में मैं जीरे से बना वेट लॉस वाटर दिखा रही हूँ, यह काफी सिंपल रेसिपी है और सिर्फ दो मिनिट लगते हैं इससे बनने को, तो चलिए शुरूर करें, जीरा नॉमली हर घर में मिल जाता है, इसमें थाइमो क्यो नॉन है, जिसमे अंटियोक्सिदेंट और अंटाइ इंफलिमेटरी प्रॉपर्टीज हैं, यह आपकी बोड़ी डीटॉक्स करता है और ब्लट शुगर ठीक रखता है, आपका मेटबॉलिजम बढ़ता है और कुलिस्टरॉल लेवल्स घटते हैं, इस रेसिपी में जीरा पाउडर नहीं यह आए को, क्योंकि उसमें हामफुल पेस्टिसाइड और केमिकल्स नहीं होगे, एक ग्लास में दो टीस्पून जीरा डालें, फिर एक चौथाई टीसपून दालचिनी का पाउडर डालें, सीलोन या श्रुवलंकन दालचिनी पाउडर लें, रेग्लेर डालचिनी लेना याने की कासिया सिन् seeनेमन पाऊडर लेना हेल्थ के लिए ठीक नहीं है क्योंकि इसमें कुमरिन है इससे लिवर डामेज और कैंसर होता है इसी लिए सीलाइटमा डालजनी लें क्योंकि सीलाइटमादा बहुत कम होती है आप देख सकते हैं ओर्गैनिक सीलोन दालजनी और कासिया दालजनी पाउडर में कितना फरक है इन तक कलर अलग है और और ग्यानिक दालजनी पाउडर की खुश्पू भी काफी अच्छी है साधी दालजनी पाउडर से अब ग्लास में 200 ml उबलता पानी डाले अच्छे से मिलाएं और जीरा और दालजनी पाउडर को कम से कम 5-6 गंटों के लिए ऐसे ही रख दे या फिर उसे रादभर स्टीप होने दे ग्लास को लिड से ढख दे गरम पानी से जीरा के हल्दी ओयल वगेरा पानी में अच्छे से इंफ्यूस होंगे इस वीडियो को इंग्लिश में आप मेरे पहली चानल वर्सिटाल विकी में देख सकते हैं अब अगली सुबा पानी चान कर जीरा और दालजनी पाउडर अलग कर ले इन्हें खाना बनाने में यूज कर सकते हैं लेकिन दोबारा ये ड्रिंक बनाने में ना यूज करें एक टी स्पून नीबू का जूस डालें और खाली पेट पिएं लेमन या लाइन जूस कोई भी चलेगा इस पानी से आपका मेटेबॉलिजम बढ़ेगा और बेवक्त भूक नहीं लगेगी ये ड्रिंक healthy diet और exercise के साथ अच्छे से काम करेगा चर्बी कम होगी और bloating भी दो हफ़ते खाली पेट पीने से काफी अच्छे results दिखेंगे अगर ज्यादा वजन कम करना हो तो इस पानी को दिन में तीन बार पिएं दो हफ़ते के लिए पहला ग्लास सुबह खाली पेट दूसरा ग्लास दोपहर के खाने से पहले और तीसरा ग्लास रात के खाने के बाद पिएं दोपहर का ड्रिंक सुबह बना ले और रात का दोपहर में ताकि कम से कम 5 घंटे हो इसे infuse करने के लिए इस ड्रिंग से आपका digestion ठीक होगा, metabolism बढ़ेका और बजन काफी जल्दी कम होगा, bloating कम होगी और आप पतले होने लगेंगे. ये पानी safe है सबके लिए, जैसे thyroid, PCOS, diabetes, pregnant और nursing mothers वकेरा. लेकिन nursing और pregnant महिलाएं, इस ड्रिंग को सिर्फ दिन में एक ही बार पिएं. ट्राय करें organic jeera याने की cumin seeds और organic cilon dalcini याने की cinnamon powder लेने का, क्योंकि इन्हें हमें पानी में भीगाना है और वही पानी पीना है, इसलिए इनमें कोई भी मिलावट नहीं होनी चाहिए. बाइंग लिंक्स डिस्क्रिप्शिन बॉक्स में है. आप ये icons भी scan कर सकते हैं अपने mobile से, मुझे Instagram और FB पे follow करने के लिए. उमीदें आपको ये वीडियो पसंद आया हो. अगर हां, तो वीडियो लाइक करें, और चैनल सब्सक्राइब करना ना भूलें. और जल्दी मिलूँगी एक नए वीडियो के साथ. तब तक, इस पानी को अपने डायेट में लाएं, और अच्छे रिजल्ट्स पाएं. बाबाई. बाबाई.